हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने ही चैनल Hatpredictor में। इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि जो प्लेयर बैटल्स का जो ये हमारा जो वीडियो मतलब रिलीज़ हुआ था नाइन मंथ्स एगो, इसमें मैंने क्या दिया था आपको, सारे लिंक्स और सारे डिटेल्स मैंने दिए थे, सारे वेबसाइट्स मैंने बताए थे कि किस किस में आपको कौन कौन सा डेटा यहाँ पे आपको मिलेगा। तो इस वीडियो में हम मैं क्या बताने वाला हूँ आपको, देखो अभी तो इतने सारे वेबसाइट्स हैं, जैसे कि Cricmetric है, Howstat है, EspnCricinfo है, Cric365.in है, T20R है, Cricheroes है, क्रिक क्लब्स है, Crichq है, Rotowire है और E C N cricket है, जो कि E C S का T10 का आपको Stats यहाँ पे भी मिलता है। तो इन सारे वेबसाइट्स का अलग-अलग आपको डेटा मिल जाएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे इस वीडियो में Cricmetric की। तो चलो अभी यहाँ पे देखते हैं कि Cricmetric पे आप kaise सर्च कर सकते हैं प्लेयर बैटल्स वगैरह। तो गाइस अभी हमने पिछले दो वीडियोस में बात कर लिया Cricmetric और Howstat के इस बारे में। अब बात करेंगे हम espncricinfo और Cric365.in का दोनों वेबसाइट्स में kaise सर्च करते हैं, दोनों का एक ही वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले तो मेरे लिए सबसे बेस्ट वेबसाइट जो है वो है espncricinfo। इसमें आपको बहुत सारा डेटा मिलता है। प्लेयर बैटल्स के लिए मैं प्रीफर करता हूँ यहाँ पे Cricmetric को, लेकिन डेटा कलेक्शंस के लिए मैं ज़्यादातर प्रीफर करता हूँ यहाँ पे espncricinfo को। आप चलो देखते हैं Cricinfo में आप kaise यहाँ पे प्लेयर सर्च कर सकते हैं और क्या-क्या डेटा आपको वहाँ पे देखने को किस तरीके से आपको मिलेगा। तो सबसे पहले आपको टाइप कर लेना है espncricinfo। Search करोगे कुछ इस तरीके से नेविगेशन लिंक मिल जाएगा। अब हम इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने पे कुछ इस तरीके से पेज में वो आपको लेके जाएगा। अभी ये जो लाइव मैचेस चल रहा है वो यहाँ पे दिखा रहा है, तो इस पे हम अभी उतना ध्यान नहीं देंगे। अब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो मोर का ऑप्शन आपको दिख रहा है उस पे मोर पे क्लिक करो और यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक Stats का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, उस पे क्लिक करो Stats पे। तो यहाँ पे इतने सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। हमें क्लिक करना है यहाँ पे स्टैट्स गुरु पे, जिसमें आपको बहुत सारे Stats मिलेंगे। यहाँ पे भी सर्च कर सकते हो, यहाँ पे भी कर सकते हो, यहाँ पे भी कर सकते हो, यहाँ पे भी कर सकते हो। मैं आपको दो चीज़ में यहाँ पे अभी दिखाऊंगा जो कि मेन है, स्टैट्स गुरु और प्लेयर्स में। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्टैट्स गुरु पे क्लिक करेंगे। स्टैट्स गुरु पे क्लिक करने पे कुछ पेज आपको ऐसे आते हुए दिखेगा। अब इस बॉक्स में आपको नाम टाइप करना है, तो यहाँ पे मैं अभी के लिए टाइप करूँगा फिर से विराट kohli को। तो ऐसे कुछ विराट kohli का नाम आ गया। तो यहाँ पे मैंने अभी सर्च पे क्लिक किया, तो देखो सर्च पे जैसे मैंने क्लिक किया तो भाई आप देखोगे तो आप सोचोगे कि डेटा कहाँ है, डेटा मिलेगा भाई। यहाँ पे देखो इतने सारे यहाँ पे डिटेल्स निकल के आए हैं। आपको अंडर 19 यूथ टेस्ट मैचेस का चाहिए, यहाँ पे क्लिक करो। Under 19 youth international matches चाहिए, यहाँ पे क्लिक करो। Combined test ODI T twenty I player यानी कि सारा इकट्ठा चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करो। तो फिलहाल के लिए मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे 2020 इंटरनेशनल्स प्लेयर पे। उस पर मैंने क्लिक किया उस लिंक पे, तो मेरा पेज कुछ ऐसा यहाँ पे ओपन होते हुए दिखा। आप चाहो तो यहाँ पे टैब्स चेंज कर सकते हो, टेस्ट है, ओडीआईस है। अभी हम फिलहाल यहाँ पे हैं टी ट्वेंटी आइस में। तो देखो ये थोड़ा मेरा जूम जूम आउट नहीं हो रहा है, माफ़ करना। अभी मैं आपको ऐसे ही दिखाऊंगा पूरा सर्च करते हुए। देखो अब यहाँ पे है अपोजिशन। अपोजिशन मैंने ऑल टीम्स पे क्लिक किया, यहाँ पे मैंने ऑस्ट्रेलिया ले लिया। होम और अवे लिखा हुआ है, होम वेन्यू अवे यानी कि Virat Kohli home India, away India के बाहर, या फिर न्यूट्रल वेन्यू भी आप ले सकते हो। होस्ट कंट्री भी आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, डाल के देख सकते हो। ग्राउंड आप ले सकते हो, यहाँ पे ग्राउंड पे भी क्लिक करोगे तो बहुत सारे ग्राउंड्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। जो ग्राउंड आपको चाहिए वो ग्राउंड आप यहाँ पे सेलेक्ट करके देख सकते हो। होस्ट कंट्री, किस कंट्री में मैच चला था, किस कंट्री में कैसा परफॉर्मेंस है, वो भी यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद अब हम यहाँ पे चलेंगे थोड़ा नीचे। मैच रिजल्ट का एक ऑप्शन है, जीता हुआ मैच, हारा हुआ मैच, टाइड मैच या नो रिजल्ट मैच, वो भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। वहाँ पे मैं फिलहाल के लिए कुछ सेलेक्ट नहीं कर रहा हूँ, सीजन में मैं कुछ सेलेक्ट नहीं कर रहा हूँ, स्टार्टिंग डेट में मैं कुछ सेलेक्ट नहीं कर रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ करियर समरी पे। आप चाहो तो इनिंग्स बाय इनिंग्स लिस्ट और मैच बाय मैच लिस्ट भी देख सकते हो, क्योंकि करियर समरी में हमें ज़्यादा डेटा मिलेगा तो मैंने यहाँ पे करियर समरी को सेलेक्ट किया हुआ है। चाहो तो चेंज कर सकते हो इस तरीके से, सिर्फ इस पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे करियर समरी पे रखेंगे और इस वाले बटन पे क्लिक करेंगे सबमिट क्वेरी पे। देखो सबमिट क्वेरी पे मैंने क्लिक किया, थोड़ा पेज लोड होते हुए कुछ इस तरीके का पेज हमें यहाँ पे देखने को मिला। अब इसमें आप सोच रहे होगे इसमें हम क्या देख, देखो यहाँ पे तो सबसे पहले आपको करियर का डेटा मिल जाएगा अनफिल्टर्ड फिल्टर्ड करके। इसमें टोटल मैचेस है, रन्स है, हाईएस्ट है, बैटिंग एवरेज है, 100 विकेट्स, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब हम थोड़ा यहाँ पे देखेंगे ग्रुपिंग में, हमने यहाँ पे वर्सेस ऑस्ट्रेलिया लिया हुआ है। यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो अपोजिशन टीम ऑस्ट्रेलिया है, तो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट क्या परफॉर्मेंस रहा है विराट kohli का। सबसे पहले वर्सेस ऑस्ट्रेलिया स्पैन 2012 से लेके 2020 तक 19 matches 718 run 90 not out, total score यहाँ पे मिल गया। In Australia, in Bangladesh, in India, in Sri Lanka. Australia के अगेंस्ट किस किस कंट्रीज में सारा डेटा इकट्ठा आपको यहाँ पे मिल गया। आप बस पेज को इधर लेके जाओ, सारा डिटेल्स आपको मिल जाएगा। उसके बाद एशिया में और ओशे ओशेनिया में, यानी कि एशिया के अंदर और एशिया के बाहर इंडिया के अंदर, इंडिया के बाहर, न्यूट्रल, सारा कुछ इकट्ठा आपको मिलेगा। यहाँ पे ईयर्स भी दिया हुआ है, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब ईयर बाई ईयर चाहिए तो दोस्त यहाँ पे देख लो, 20, 19, 18, 17, 16, 14, 13, 12 ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट। आपको अगर कोई दूसरा कंट्री चाहिए तो बैक जाओ, कंट्री चेंज कर लो। सीजन्स यहाँ पे दिए हुए हैं और जो मतलब इनके टीममेट्स यानी कि जो कैप्टन्स थे उनका यहाँ पे दिया हुआ है एम एस धोनी के साथ और विराट kohli के साथ। Is captain, captain बनते हुए कैसा परफॉर्मेंस था, कैप्टन नहीं खेल मतलब उस मैच में कैप्टनसी नहीं करते हुए कैसा परफॉर्मेंस था। Is not wicket keeper यानी कि विकेट कीपिंग नहीं किया था, यानी कि ये तो विकेट कीपिंग करेगा नहीं, तो कितने मैचेस कैसा परफॉर्मेंस था। टॉस जीत के टॉस हार के कैसा परफॉर्मेंस था। टॉस जीत के बैटिंग फर्स्ट, टॉस जीत के फील्डिंग फर्स्ट, टॉस हार के बैटिंग फर्स्ट में भेजा गया, टॉस हार के यहाँ पे फील्डिंग करने के लिए बोला गया। तो उस उस सिनेरियोस में कैसा परफॉर्मेंस था सारा कुछ यहाँ पे है। बैटिंग फर्स्ट, बैटिंग सेकंड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। Matches batting first, matches fielding first, कैसा परफॉर्मेंस है, चेसिंग करते हुए, फर्स्ट बैटिंग करते हुए, first match innings, second match innings, day night match और नाइट मैच, सारा कुछ सारा कुछ यहाँ पे आपको मिलेगा। इसीलिए मैं कहता हूँ E S P N Cricinfo best है। बहुत सारा डेटा आपको यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ से इकट्ठा डेटा निकाल लो, उसके बाद आप चलो Cricmetric पे, जहाँ पे आपको प्लेयर बैटल्स इजीली मिल जाएंगे, जिससे कि आपको और इजी हो जाएगा। <clears throat> Sorry माफ करना। अब ये हो गया हमारा E S P N Cricinfo पे। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट हमने देख लिया। चाहो तो यहाँ पे अभी जाओ, मतलब कहाँ पे अपोजिशन पे क्लिक करो, टीम चेंज कर लो। अभी वर्ल्ड कप चल रहा है तो आप चाहो तो यहाँ पे बांग्लादेश लेके देख लो, ऑस्ट्रेलिया लेके देख लो, इंग्लैंड लेके देख लो, आयरलैंड लेके देख लो, सारा Players आप ऐसे सर्च कर सकते हो। इंटरनेशनल लेवल के Players के लिए बहुत बढ़िया वेबसाइट है E S P N Cricinfo. अब यहाँ पे <clears throat> हो गया। अब विराट kohli का ये जो यहाँ पे प्लेयर प्रोफाइल दिखा रहा है ना, इस पे एक बार क्लिक करते हैं। देखो प्लेयर प्रोफाइल पे मैंने अभी क्लिक किया तो कुछ इस तरीके का हमारा एक पेज निकला। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, स्टैट्स पे क्लिक करना है। तो स्टैट्स पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया विराट kohli के नाम पे जाके, तो यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। देखो यहाँ पे भी इकट्ठा डेटा आपको मिलता है। अब यहाँ पे ओवरव्यू टोटल यहाँ पे दिया हुआ है, versus Australia, versus Bangladesh, versus England, versus New Zealand, versus South Africa, Sri Lanka, West Indies के सामने कैसा परफॉर्मेंस है। ये टेस्ट पे सेलेक्ट हुआ है तो यहाँ पे आपको चेंज करना है किस पे, टी ट्वेंटी आई पे। अगर आप टी ट्वेंटी आई पे उसको चेंज करोगे तो यहाँ पे आपको टी ट्वेंटी आई दिखा रहा है, बैटिंग दिखा रहा है, बॉलर है तो यहाँ पे क्लिक करो, बॉलिंग सेलेक्ट कर लो।
बैटिंग बॉलिंग दोनों का आप देख सकते हो। तो देखो कुछ वर्सेस टीम्स कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे मिल जाएगा, सारा डेटा यहाँ पे आपको मिल जाएगा इकट्ठा। फिर थोड़ा नीचे जाओगे तो इन होस्ट कंट्री, ऑस्ट्रेलिया के अंदर कैसा परफॉर्मेंस है, किस कंट्री के अंदर कैसा परफॉर्मेंस है, कॉन्टिनेंट के अंदर Africa, America, Asia, Europe, Oceania, सारा कुछ आपको, सारा कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद होम वर्सेस अवे, होम पे कैसा परफॉर्मेंस है, मतलब इंडिया के बाहर कैसा है, न्यूट्रल कैसा है, और बाय ईयर 2010 से लेके 2021 तक, मतलब इसका जो करियर स्टैट्स है प्लेयर का, उस हिसाब से आपको देखने को मिल जाएगा कि परफॉर्मेंस कैसा रहा है, मैचेस कितने कितने खेले हैं, सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। फिर थोड़ा नीचे जाओगे तो सीजन्स है, सारे सीजन्स में आप देख सकते हो कि कैसा परफॉर्मेंस था। कैप्टनसी इन्वॉल्व, जब विराट kohli खेल रहा था, एम एस धोनी कैप्टेंसी कर रहे थे, सुरेश रैना कैप्टेंसी कर रहे थे, तो उनके अंडर परफॉर्मेंस कैसा था विराट kohli का। उसके बाद सेम जो हमने वहाँ पे देखा था, इस कैप्टन is not captain, ये टोटल करियर है। जो हमने देखा था वो वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के सामने देखा था, वो चाहिए तो आपको स्टैट्स गुरु पे जाना पड़ेगा। टोटल करियर स्टैट्स चाहिए तो आपको इस तरीके से देखना पड़ेगा। यहाँ पे भी आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो ये रहा E S P N Cricinfo का। अब यहाँ पे हम बात करेंगे Cric365.in का। देखो <clears throat> आपको कुछ नहीं करना है, जाना है यहाँ पे Cric365.in type कर लिया, सर्च किया तो ये देखो डायरेक्ट ऐसे आपको ओपन हो गया। इसमें ना आपको स्टैट्स नहीं मिलेगा, इसमें आपको एक बढ़िया मतलब, अ, डिटेल्स मिलता है Cric365 में, जिससे आपको और इजी हो जाता है। अब आपको जर्मनी वर्सेस डेनमार्क का ये अपकमिंग मैचेस में आपको यहाँ पे दिखाएगा। सॉरी माफ करना, कुछ मैच पे क्लिक हो गया था, थोड़ा बैक आ जाता हूँ मैं। देखो ये अपकमिंग मैचेस यहाँ पे दिखा रहा है, तो मैं अभी क्लिक करूंगा यहाँ पे जर्मनी वर्सेस डेनमार्क के इस ग्रीन कलर के बटन पे। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया, हेड टू हेड आपको इनका जो मैचेस था वो यहाँ पे रिसेंट मैच देखने को मिल जाएगा। स्कोर कार्ड यहाँ पे है, क्लिक करके स्कोर कार्ड देख सकते हो। Man of the match Faisal Mubashir था उस मैच में। डेट यहाँ पे दिया हुआ है 2021 16/10। उसके बाद इनका जो रिसेंट मैचेस था जर्मनी और डेनमार्क का वो यहाँ पे दिया हुआ है, यानी कि ये वस हेड टू हेड नहीं है। ये देखो ये जर्मनी है, ये डेनमार्क है, वर्सेस इटली वर्सेस जर्सी। यहाँ पे देखना है, लॉस्ट लॉस्ट दोनों हारे थे, वन लॉस्ट वन लॉस्ट, ये यहाँ पे आपको डेटा मिल जाएगा। और सबसे ज़्यादा यहाँ पे देखोगे तो स्कोर कार्ड्स भी आपको मिल जाएंगे। Man of the matches Faisal Mubashir, Faisal Mubashir यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे थोड़ा नीचे जाओगे तो ग्राउंड के ऊपर venue Desert Springs cricket ground, city Almeria, country Spain. इस वेन्यू पे इनका मतलब जो रिसेंट मैचेस हुआ था उसमें जर्मनी खेला हुआ है, डेनमार्क खेला हुआ है, जर्मनी है, डेनमार्क है, तो इस हिसाब से आप यहाँ पे क्लिक कर करके स्कोर कार्ड्स वगैरह देख सकते हो। उसके बाद सेकेंड ओवरव्यू हो गया। अब सेकेंड है हमारा यहाँ पे player stats. तो player stats पे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे इनका जो लास्ट रिसेंट स्कोर्स है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यानी कि इससे आपको एक ईजी हो जाएगा रिसेंट इनका फॉर्म क्या है, कैसा चल रहा है वो देखने के लिए। ये जर्मनी का है, डेनमार्क के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। इस पे हम क्लिक करेंगे तो डेनमार्क पे आएंगे। तो फिर वापस से मैंने जर्मनी पे क्लिक किया। टूर्नामेंट चेंज करना है यहाँ पे कर सकते हो, लेआउट यहाँ पे चेंज कर सकते हो, वाइल पे यहाँ पे चेंज कर सकते हो। अब शो टूर्नामेंट पे मैंने क्लिक किया, लास्ट फाइव टेन ट्वेंटी मैचेस। अब जो डेटा मैंने ट्वेंटी पे क्लिक कर लूँगा मैं यहाँ पे, लास्ट इनका देखो बहुत सारे मैचेस का आपको स्कोर कार्ड मिल जाएगा, यानी कि स्कोर्स मिल जाएगा। किसके अगेंस्ट खेला है वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है। स्कोर कार्ड चाहिए तो ये एस सी पे क्लिक कर सकते हो, स्कोर कार्ड भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। लेआउट पे क्लिक करोगे तो combined stat, detail stats prefer करो, कंबाइंड स्टैट्स में ही रहने दो। वाइल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे फर्स्ट इनिंग्स सेकेंड इनिंग्स का सिनेरियो आपको मिलेगा। बैट फर्स्ट पे डाला तो यहाँ पे बैट फर्स्ट करते हुए विजय शंकर चिकन्नैया 51 0 21 3 24 7। अब मैं यहाँ पे बैट सेकंड पे क्लिक करूंगा तो जैसे मैंने बैट सेकंड पे क्लिक किया, लोड होते हुए आया विजय शंकर चिकन्नैया 21 70। तो इस तरीके से आपको Cric365.in में भी आपको स्टैट्स बहुत सारा इकट्ठा, बहुत अच्छा स्टैट्स यहाँ पे भी आपको मिलता है। अब ये जो थर्ड ऑप्शन है ये मोर स्टैट्स का है, ये ज़्यादातर नहीं चलता है, बिग बैश में आपको इसका ज़्यादा देखने को मिलता है। तो यहाँ पे भाई ने ये भी अपडेट किया हुआ है। तो देखो यहाँ पे tournament stats, total matches played, one batting first चार, वन बैटिंग सेकंड चार। ये आपके लिए क्या काम करेगा, ये ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए काम करेगा। यहाँ पे देखो ये डेटा यहाँ पे हमें बहुत अच्छा मिलता है। Captain and vice captain from same team चार बार, यानी कि ग्रैंड लीग के अंदर captain and vice captain from different teams चार बार, ऑलराउंडर एज ए कैप्टन पांच बार, बैट्समैन एज कैप्टन जीरो बार जीते हैं, बॉलर एज कैप्टन यहाँ पे तीन बार जीते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो प्लेयर कॉम्बिनेशन कैसा था जो ग्रैंड लीग जीत के गए थे। Combination seven from winning team, four from losing team. फिर यहाँ पे सिक्स फोर एक बार, जीरो बार, दो बार, एक बार। मोर पे क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारा यहाँ पे देखने को मिलेगा। देखो पॉइंट्स कौन कितने कितने दिया था, बैटिंग पोजीशन क्या था, बॉलिंग पोजीशंस क्या था, कैसा उसका परफॉर्मेंस था, वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। जो ग्रीन कलर में है वो विनिंग टीम है, जो रेड कलर में होता है वो लूजिंग टीम है, यहाँ पे दिया हुआ है। अभी मैं इसको हाइड कर देता हूँ। अब यहाँ पे थोड़ा नीचे जाओगे तो जर्मनी टोटल मैचेस चार, वन टू लॉस टू, यहाँ पे ये भी आपको देखने को मिल जाएगा। डेटर क्लाइन बॉलर है, चार मैचेस चारों में परफॉर्म, रैंक आठ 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 दस, यानी कि लास्ट के जो चार मैचेस थे ड्रीम टीम में था, एट्थ पोजीशन पे मेंटेन किया हुआ था। उस तरीके से आप चाहो तो अपना Players भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। डेनमार्क का यहाँ पे दिया हुआ है, डेनमार्क के Players यहाँ पे हैं।
और यहाँ पे एवरेज बैट फर्स्ट का स्टैट्स, बैट सेकंड का स्टैट्स, जो एवरेज स्कोर था, एवरेज विकेट था, वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एवरेज ओवर्स कितने डालते थे, कितने डाले गए हैं, सब कुछ आपको Cric365 में भी मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो मिलते हैं अगले वीडियो में। लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर देना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।